दोस्तों नमस्कार, Life Keeper Chanel में आपका स्वागत है। साथियों, हर आदमी को रोटी, कपड़े और घर के अलावा सुख सुविधाओं से जुड़ी कुछ चीजों की भी जरूरत होती है, जिसके लिए वह दिन रात मेहनत करके पैसा कमाता है, उसे इकट्ठा करने की कोशिश करता है। लेकिन कई बार कोशिश करने के बाद भी उसकी इच्छा पूरी नहीं होती है। कितना भी कमाए लेकिन घर में बरकत नहीं होती है। हर व्यक्ति चाहता है कि उसके घर में कभी धन की कमी न हो, हमेशा सुख समृद्धि और शांति बनी रहे। लेकिन कई बार खूब मेहनत करने के बावजूद भी घर में एक पैसा नहीं रुकता है। धन यूं आता है और किसी न किसी तरह चला जाता है। उसे समझ नहीं आता है कि कैसे इस समस्या से बाहर निकलें। तो दोस्तों, अगर लाख कोशिशों के बाद भी आपका कमाया हुआ पैसा घर में नहीं रुकता है और आपके पास हमेशा पैसों की तंगी रहती है, तो आपको पैसों की कमी को दूर करने के लिए कुछ आसान उपाय जरूर आजमाने चाहिए। ऐसे में व्यक्ति को ज्योतिष शास्त्र का सहारा लेना बहुत जरूरी हो जाता है, जिसमें जीवन से जुड़ी हर समस्या का समाधान बताया गया है। सबसे पहले जानते हैं धन की बचत के लिए ज्योतिष शास्त्र में कौन सा ग्रह जिम्मेदार होता है। तो दोस्तों, कुंडली का छठवां भाव मुख्य रूप से धन की बचत से संबंध रखता है। इसके अलावा कुंडली का ग्यारहवां भाव आय को नियंत्रित करता है, इसलिए इस भाव को भी बचत के लिए देखना चाहिए। बुध की स्थिति भी बहुत महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि धन का आय व्यय बुध से ही नियंत्रित होता है। और इसके साथ साथ घर में पैसों की तंगी से बचने के लिए शुक्र, बृहस्पति और मंगल की स्थिति भी देखना पड़ता है, तभी हम पूरी तरह से बचत का आकलन कर पाएंगे। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में मौजूद वास्तु दोष भी आर्थिक तंगी का कारण हो सकता है। कुछ ऐसी चीजें जिन्हें घर में रखने से नकारात्मक ऊर्जा खत्म हो जाती है और सुख समृद्धि बनी रहती है। हम आपको एक एक करके ऐसे अचूक उपाय बताएंगे जिन्हें अपनाकर आपके घर में पैसों की बचत तो होगी ही, इसके साथ में सुख समृद्धि भी बनी रहेगी। मित्रों, पहली चीज है तुलसी का पौधा। हिंदू धर्म में तुलसी को मां समान माना गया है। पूजा पाठ में भी तुलसी का प्रयोग किया जाता है। वास्तु के अनुसार आर्थिक तंगी को दूर करने के लिए घर में तुलसी का पौधा जरूर लगाना चाहिए। तुलसी की प्रतिदिन पूजा करने से मां लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार घर का ईशान कोण बहुत ही पवित्र स्थान होता है, इसलिए यहाँ पूजा घर बनाने की सलाह दी जाती है। ऐसे में भूल कर भी ईशान कोण को गंदा न रखें। यह स्थान गंदा रहेगा तो आप कुछ भी कर लो, कामयाबी नहीं मिलेगी, इसलिए इसे हमेशा साफ रखें।
ज्योतिष शास्त्र में कबूतर को राहु का प्रतीक माना जाता है। अगर घर में कबूतर का घोंसला बना हुआ तो यह आर्थिक परेशानी का सूचक माना जाता है। ऐसी स्थिति में इस बात का ध्यान रखें कि आपके घर में कहीं भी कोई कबूतर अपना घोंसला न बना पाए। घर में जाले व कबाड़ नकारात्मक ऊर्जा के सबसे बड़े स्रोत माने जाते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार घर के अंदर कांटेदार और जहरीले पेड़ नहीं लगाने चाहिए। ऐसा माना जाता है कि ऐसे पौधे घर के लोगों के स्वास्थ्य और धन के लिए शुभ नहीं होते हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार गलती से कभी भी बाथरूम और शौचालय के दरवाजे खुले न रखें। बाथरूम के दरवाजे खुले रहने से आपकी सेहत ही नहीं बल्कि आपकी आर्थिक स्थिति भी प्रभावित होती है। वही अगर घर में नल से पानी टपकता रहता है या सीलन बनी हुई होती है तो व्यक्ति को जीवन में आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार घर की झाड़ू को लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। ऐसे में घर की झाड़ू को हमेशा छिपा कर रखें। झाड़ू को धन या पूजा स्थल के पास रखना कभी न भूलें। यदि काफी कोशिशों के बाद भी आर्थिक परेशानियां खत्म नहीं हो रही हो तो अपने घर की उत्तर पूर्व दिशा में किसी बर्तन में नमक रख दें और समय समय पर नमक को बदलते रहें। इससे आपकी आर्थिक तंगी दूर होती है। इसके अलावा आप किसी ज्योतिष की सलाह लेकर एक पन्ना या पुखराज धारण करें और अपना धन उत्तर या पूर्व की ओर खुलने वाली अलमारी में ही रखें। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप ये आसान से कुछ वास्तु उपाय करेंगे तो आपको धन संबंधित समस्या का निवारण जरूर मिलेगा और आपकी जेब हमेशा भारी रहेगी। साथियों, हैं तो ये छोटे छोटे उपाय, लेकिन इनका हमारी आर्थिक स्थिति में बड़ा योगदान रहता है। इसलिए अगर आपके पास धन आता है और किसी अनावश्यक कारण से तुरंत चला जाता है तो आपको ये उपाय जरूर करने चाहिए, आपको जरूर इसका फायदा मिलेगा। दर्शकों, कैसा लगा आपको यह वीडियो? हमें उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। कृपया अपना कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक, शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जब भी चैनल पर नया वीडियो आए तो सर्वप्रथम आपको मिले। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।